नमस्कार बच्चों, आइए हम अगले क्वेश्चन में चलते हैं। Prove that the perimeter of a triangle. यहाँ हमें प्रूव करना होगा कि ये ट्रायंगल का जो पेरीमीटर का मतलब होता है तीनों साइड का sum is greater than the sum of altitude, यानी इनका जो एल्टीट्यूड इसमें गिवन है इनके तीनों के सम के से ग्रेटर होगा। ठीक है, कहने का मतलब ये है कि हमें पेरीमीटर प्रूव करना होगा, यानी ट्रायंगल के तीनों साइड का सम ग्रेटर होना चाहिए, एल्टीट्यूड तीनों जो थ्री एल्टीट्यूड है इनके सम से ग्रेटर होना चाहिए। आइए हम इसको करते हैं। सबसे पहले बच्चों इसमें जो गिवन है हम उसको लिख लेते हैं। ठीक है, क्योंकि एल्टीट्यूड इसमें गिवन है तो हम लिख सकते हैं गिवन इन ट्रायंगल ABC। ठीक है, इन ट्रायंगल ABC में ये गिवन है, यानी कि AD perpendicular BC, ठीक है, ये BC है, और यहाँ पर लिख सकते हैं BE perpendicular AC, ये इसमें गिवन है, और जो लास्ट वाला है वो लिख सकते हैं CF perpendicular AB। ठीक है बच्चों, ये हमें गिवन है और हमें करना क्या है, आइए हम सीधा इसको करते हैं। जो प्रूव करना वो भी लिख लेते हैं। प्रूव हमें जो करना है वो करना होगा AB plus BC plus AC, ठीक है, ये ग्रेटर होगा किससे, AD plus BE plus CF, इससे ग्रेटर हमें ये प्रूव करना होगा। ठीक है, आइए हम इसको करते हैं प्रूव। देखिए बच्चों, सबसे पहले हम जानते हैं कि किसी भी लाइन पर, ये एक लाइन है, अगर इसकी जो एक कोई पॉइंट जो इस लाइन पर नहीं है उस पॉइंट से हम इस पर जितने भी लाइन सेगमेंट खींचेंगे ऐसे ऐसे खींचेंगे। ठीक है, मैं आपको ऐसे बताता हूँ। मान लीजिए ये एक है कोई, और यहाँ से हम इस लाइन पर कोई भी लाइन सेगमेंट खींचते हैं, ऐसे खींचते हैं, ऐसे खींचते हैं, ऐसे खींचते हैं, ऐसे खींचते हैं, तो इसमें जो परपेंडिकुलर होगा ना वो सबसे छोटा होगा बाकी जितनी भी लाइनें होती हैं। ठीक है, ये हम जानते हैं, फिर भी मैं लिख लेता हूँ। यहाँ पर लिखते हैं we know that, ठीक है, ऑफ ऑल, ठीक है, the segment that can be drawn to a given line, ठीक है, यहाँ from a point not यहाँ पर lying on it। ठीक है बच्चों, ये the perpendicular line segment, ठीक है, is the shortest. तो शॉर्टेस्ट होता। तो इसका मतलब देखिए सबसे पहले अब AD perpendicular है BC पर, ठीक है, इसका मतलब क्या होगा कि AB greater होगी AD से और AC greater होगी AD से, ठीक है बच्चों, ये हो सकता है। अच्छा, अगर हम इनको प्लस कर देते हैं, एडिंग कर देते हैं, ये मान लीजिए 1 है, ये 2 है, एडिंग कर देते हैं, लिखने की भी जरूरत नहीं है, वैसे आप लिख सकते हैं AB plus AC, तो ये ग्रेटर होगी 2AD से, ठीक है। सिमिलरली देखिए, सिमिलरली में अब देखिए यहाँ पर BE क्या है, परपेंडिकुलर है किस पर, AC पर, तो इसका मतलब क्या होगा कि जो BE है यानी ये BC greater होगी किससे, BE से, और जो दूसरी साइड बचती है AB greater होगी BE से, ठीक है। आइए इसको भी ऐड कर लेते हैं, तो BC plus AB greater होगी 2BE से, BE plus BE 2BE आ जाएगा, ठीक है। आइए हम, ये हो गई सेकंड इक्वेशन, इसको हम सेकंड मान लेते हैं, ये फर्स्ट मान लेते हैं, ये सेकंड मान लेते हैं, इनको छोड़ देते हैं, ठीक है बच्चों। अच्छा सेम अब देखिए उसी पर CF perpendicular AB पर है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा कि BC greater होगी CF से, एंड लिख देता हूं मैं, एंड और AC greater होगी CF से। अगर मैं इसको ऐड कर देता हूं तो BC plus, ये इसमें देख सकते हैं BC plus AC greater होगी 2CF से, ठीक है। अब हम इनको क्या करते हैं बच्चों, अब आप इसमें देख सकते हैं कि हमारे पास 3 इक्वेशन आ चुकी हैं, तो हम इन तीनों को क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं, ठीक है। ये 3 इक्वेशन एडिंग 1 2 एंड 3, ठीक है, ऐड कर देते हैं, फटाफट ऐड कर देते हैं। AB plus AC, ठीक है, plus BC plus AB, ठीक है, plus BC plus AC greater होगी 2AD plus 2BE plus 2 CF। ठीक है बच्चों, अब हम इसमें देख रहे हैं कि AB सभी ये 2 टाइम्स आए हैं, तो हम इसको लिख सकते हैं 2 AB plus AC plus BC greater होगी, इसमें भी हम लिख सकते हैं 2 कॉमन ले सकते हैं, AD plus BE plus CF। ठीक है बच्चों, ये ले सकते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन वैसे तो हो चुका है। अब देखिए 2 इधर मल्टीप्लाई में है, 2 इधर भी है, तो 2 को मैं इधर लेकर तो डिवाइड में आ जाए, तो यानी 2 से 2 हम काट सकते हैं। ठीक है, हेंस करके मैं लिख देता हूँ, हेंस देखिए AB plus AC plus BC greater होगी किससे, AD plus BE plus CF। तो बच्चों ये क्वेश्चन था, ये सोल्व हो चुका है और मुझे उम्मीद है कि आपके समझ में आ गया होगा। नहीं आया तो बच्चों प्लीज़ इसे एक बार और देखें, इसमें से देखकर बच्चों सीखें और दूसरों को सिखाएं। CHALO KADAM BADHAYE, देश को उन्नत बनाएं। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।